नमः शिवाय, हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, मैं नित्यानंद पांडे आपके अपने चैनल Nitya Sadhna में आपका स्वागत करते हैं। तो दोस्तों, आज हम लेकर के आए हैं Basant panchmi की कथा, माँ सरस्वती की कथा। तो दोस्तों, Basant panchmi के दिन माँ सरस्वती की पूजा आराधना की जाती है। इस दिन बसंत ऋतु का आरंभ होता है। लोग Basant panchmi का पर्व बहुत ही धूमधाम से मनाते हैं। दोस्तों, Basant panchmi का पर्व माँ सरस्वती के अवतरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। हर साल माघ मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को Basant panchmi मनाई जाती है। तो दोस्तों, आइए मैं आपको पौराणिक कथा सुनाता हूँ। तो दोस्तों, पौराणिक कथा के अनुसार एक बार ब्रह्मा जी संसार के भ्रमण पर निकले हुए थे। उन्होंने जब सारा ब्रह्मांड देखे तो उन्हें सब कुछ मुक नजर आया, यानी हर तरफ खामोशी छाई हुई थी। इसे देखने के बाद उन्हें लगा कि संसार की रचना में कोई कमी रह गई है। इसके बाद ब्रह्मा जी एक जगह पर ठहर गए और उन्होंने अपने कमंडल से थोड़ा सा जल निकाल करके और छिड़क दिया तो एक महान ज्योतिपुंज में देवी प्रकट हुई, जिनके हाथों में वीणा और चेहरे पर बहुत ही ज़्यादा तेज था। यह देवी थी माँ सरस्वती। उन्होंने ब्रह्मा जी को प्रणाम किया। माँ सरस्वती के अवतरण दिवस के रूप में Basant panchmi का त्यौहार मनाया जाता है। ब्रह्मा जी ने सरस्वती जी से कहा कि हे, संसार में सब लोग मूक हैं, ये सभी लोग बस चल रहे हैं, इनमें आपसी संवाद नहीं है, ये लोग आपस में बातचीत नहीं कर पाते। इस पर देवी सरस्वती जी ने पूछा, हे प्रभु, मेरे लिए क्या आज्ञा है? ब्रह्मा जी ने कहा, हे देवी, आपको अपनी वीणा की मदद से इन्हें ध्वनि प्रदान करो ताकि ये लोग आपस में बातचीत कर सकें, एक दूसरे की तकलीफ को समझ सकें। इसके बाद माँ सरस्वती ने सभी को आवाज़ प्रदान की। तो माँ सरस्वती की पूजा आराधना आराधना हमें कैसे करना चाहिए? माँ सरस्वती की पूजा देवी असुर दोनों ही करते हैं।
इस दिन सभी लोग अपने स्कूल, कॉलेज, कार्यस्थल पर माँ सरस्वती की पूजा आराधना करते हैं और उनसे ज्ञान मांगते हैं। इसके अलावा माँ को सिंदूर चढ़ाया जाता है और श्रृंगार की बाकी वस्तुएं भी माँ को अर्पित की जाती है। माँ के चरणों में गुलाल लगा करके उन्हें श्वेत रंग के वस्त्र अर्पित किया जाता है। तो दोस्तों, यह थी माँ सरस्वती की कथा। तो आपको कथा कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक कथा के साथ। धन्यवाद।